Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of 22nd of June 2021. तो गाइज आज है तारीख 22 जून 2021 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर The Hindu Newspaper मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको जरूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप लोगों को मैप में किसी कंट्री को नहीं देखना है, आज आप लोगों को मैप में जाकर देखना है गल्फ ऑफ एडन को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना। फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। और गल्फ ऑफ एडन पिछले कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर भी है, तो मैप में देखते वक्त ये भी देख लेना कि कौन कौन सी कंट्रीज इस गल्फ ऑफ एडन के आसपास पड़ती हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल जिसमें बात करी गई है, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे मांग करी है कि गवर्नमेंट का क्या डिसीजन है Ex Gratia Payment को लेकर। कल भी बिल्कुल यही आर्टिकल आया था, लेकिन उसी को थोड़ा सा कंटिन्यू करा है। यहाँ पे मुद्दा क्या उठ रहा है आपको मालूम होगा, कल किस चीज़ का अलग मुद्दा उठाया गया था कि जो सरकार है वो आज के टाइम पर Ex Gratia Payment यानी कि जो कंपनसेशन है वो नहीं दे पा रही है। अब उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि अपना डिसीजन बता दो, क्या ये पेमेंट करनी है या नहीं करनी, क्या डिसीजन ले रखा है Ex Gratia Payment को लेकर। तो यहाँ पे गवर्नमेंट का सीधा सीधा कहना यह है कि देखो पैसा है सरकार के पास, लेकिन वो लोग कंपनसेशन का जो पैसा है वो लोग दूसरी तरफ इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि फंड इस्तेमाल कर रहे हैं फूड के लिए और मेडिकल केयर के लिए यहाँ पर यह पैसा लगाया जा रहा है, ऐसा यहाँ पे गवर्नमेंट का स्टेटमेंट है। अब इस पिक्चर के थ्रू आप लोग इस आर्टिकल को पूरा समझ पाओगे। सबसे पहले तो ये जस्टिस अशोक भूषण साहब है, इनका कहना यह है क्या कोई डिसीजन लिया है यहाँ पे Ex Gratia Payment को लेकर, तो अगर यहाँ पे कोई डिसीजन है तो वो क्या है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट का कहना यह है बिल्कुल लिया है, और वो है कि जो कंपनसेशन वाला पैसा है ऑब्वियसली बात है इसको हम लोग दूसरी जगह पर पैसा खर्च करने वाले हैं, कोई कंपनसेशन वगैरह आज के टाइम पर नहीं पे कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ पे आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट निकल कर आएगा। सबसे पहले तो आप यहाँ पर ये देख पाओगे सीनियर एडवोकेट हैं एस बी उपाध्याय साहब, इनका कहना यह है अगर गवर्नमेंट के पास मनी है तो फिर वो लोग आज के टाइम पर जो कि सेक्शन 12 है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट का, वहाँ से उस उस एक्ट को फॉलो क्यों नहीं करते हैं। अब यहाँ पर आपको मालूम होगा कि जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है, इसका सेक्शन 12 यही बोलता है कि यहाँ पर जो भी कोविड नाइन्टीन के विक्टिम्स है उनको कंपनसेशन पे करना। तो यहाँ पर कहना यही है कि सरकार इन चीज़ों को फॉलो क्यों नहीं करती है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ये आता है, ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है क्या, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस बार तो बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ के अंदर ये देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, ये आप लोग देख पाओगे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 करके इसको बोला जाता है। GS paper two, GS paper three दोनों से आप लोग इसको इजीली रिलेट कर पाओगे। हेल्थ का टॉपिक है, डिजास्टर मैनेजमेंट है, गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशंस है, ये आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे जीएस पेपर 2 एंड 3 के अंदर, तो वहाँ से आप इजीली रिलेट कर पाओगे। अब बात करते हैं इसके बारे में। तो ये जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है इसको पास किया था भारत सरकार के द्वारा 2005 में, ताकि कोई भी डिजास्टर आता है उसको एक अच्छी तरीके से एफिशिएंट वे में मैनेज किया जा सके, ठीक है, या फिर उसके रिगार्डिंग कुछ और मैटर्स हैं तो फिर यानी डिजास्टर से रिलेटेड तो उन चीज़ों को मैनेज किया जा सके। दैट is why यहाँ पर ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को लाया गया था। ओके, हालांकि यहाँ पर ये तो एक्ट पास कर दिया गया था 2005 में, जब ये वर्किंग में आया है वो 2006 में अपना ये वर्किंग में आया था। ऑब्जेक्टिव क्या है वही आप इसके नाम से समझ गए होंगे, जो भी डिजास्टर्स वगैरह है उसको मैनेज करना। अब यहाँ पे डिजास्टर क्या है तो देखो डिजास्टर के बारे में सेक्शन 2 सब क्लॉज डी यानी जो डीएम एक्ट है इसका यहाँ पर ये सेक्शन बताता है कि डिजास्टर का मतलब है कोई कैलामिटी, मिशाप या फिर आप कह सकते हो कि कैटास्ट्रॉफ, एक तरीके से जो भी नेचुरल और मैन मेड तरीके से कैलामिटी आती है, ठीक है, तो उसको डिजास्टर के अंदर काउंट किया जाएगा। उसको मैनेज करने के लिए ही ये एक्ट लाया गया है, तो उसके बारे में ध्यान रखना, 2005 का ये एक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यहाँ पर केसेस के बारे में बात करी गई है और साथ ही साथ जो वैक्सीनेशन है उसके बारे में बात करी गई है। तो 82 लैक्स शॉर्ट्स दिए गए हैं एक सिंगल डे के अंदर, उसके बारे में एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, स्किप भी कर दोगे तो भी चलेगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब यहाँ पर आता है एक और आर्टिकल। देखो आपको मालूम होगा पिछले कुछ दिनों से यूएपीए एक्ट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। डोंट वरी, आज यूएपीए एक्ट पढ़ाने वाला नहीं हूँ, <laughs> काफ़ी पढ़ लिया हम लोगों ने, बहुत सारे नोट्स वगैरह भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी दे चुका हूँ। अब यहाँ पे देख पाओगे ये जो तीन पर्सन हैं जिनको एक तरीके से यूएपीए एक्ट के अंदर अरेस्ट किया गया था, फिर उसके बाद इनको बेल दी गई, उसी वजह से न्यूज़ में अब ये लोग अपना इंटरव्यू दे रहे हैं। कल भी एक इंटरव्यू आया था, आज भी एक इंटरव्यू है। अब इन्होंने बताया कि जो ये यूएपीए एक्ट है इसको मिसयूज़ किया गया है, ठीक है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। क्वेश्चन ये है कि मैं आपको काफ़ी बार पढ़ा चुका हूँ ये यूएपीए के बारे में, तो आप लोगों को आज बताना है कि ये एग्जैक्टली है क्या, टू द पॉइंट पूरा का पूरा डिफाइन करना, यूएपीए एक्ट कहाँ पर है, क्या इसका पर्पज़ है, ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से आपको क्लियर करनी है। और फिर उसके बाद एक बार पढ़ भी लेना, जो मैंने आपको नोट्स वगैरह दे रखे हैं वहाँ से एक बार रीड अप कर लेना। उसके बाद अच्छे से जो है यहाँ पर टाइप करना अपने वर्ड्स में, देखते हैं यहाँ पर कौन कितना अच्छा बताता है यूएपीए एक्ट को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
नाउ एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बात करी गई है एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, मॉडिफाई कर दिया है अपना ऑर्डर ऑन नजाफगढ़ लेक के ऊपर। अब जो ये लेक है बेसिकली देखो आर्टिकल हमारे इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी यहाँ पे बात करी गई जो नजाफगढ़ लेक है इसको लेकर जो उसका वाटर है उसको सर्वे किया जाए, उसकी क्वालिटी को लेकर यहाँ पर उसकी क्वालिटी का स्टेटस चेकअप किया जाए, ठीक है। यहाँ पे एनजीटी का कहना है। नाउ इंपॉर्टेंट क्या है फिर, इंपॉर्टेंट ये हो जाता है हमारा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। और आपको मालूम है एनजीटी काफ़ी कम न्यूज़ के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन जब भी आता है चार पाँच दिन बाद, ठीक है, तो उसको हम लोग एक बार डिस्कस कर ही लेते हैं और हफ्ते में एक बार रिवाइज हो जाएगा तो इससे बेहतर बात क्या है, ठीक है। आपको यहीं पर वीडियो के अंदर ही बार बार रिविजन मिल जाता है तो बेटर है ना वो। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल होता क्या है, सबसे पहली बात तो आपका जो ये नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है ये टॉपिक यूपीएससी से बिल्कुल अच्छी तरीके से रिलेट होता है। जीएस पेपर टू में अगर आप जाओगे तो आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, एक तो ट्रिब्यूनल्स देखने को मिलेगा तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल आराम से रिलेट कर पाओगे, और दूसरा टॉपिक है स्टैट्यूटरी बॉडीज। तो अगर न्यूज़पेपर में कोई भी ट्रिब्यूनल या फिर स्टैट्यूटरी बॉडीज आती हैं उसको बिल्कुल मत छोड़ना। जैसे हम लोगों ने अभी बात करा एक्ट एक्ट से रिलेटेड जो भी यहाँ पर आती हैं बॉडीज़ वगैरह, तो उनको बिल्कुल मत छोड़ा करो क्योंकि आपका सिंपल सा टॉपिक दे रखा है सिलेबस के अंदर में, ठीक है। तो ये जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है बेसिकली एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है जिसको एनजीटी एक्ट 2010 के अंदर में लेकर आया गया था, 2010 में ही समझ लो उसको लेकर आया गया। अब जैसे ही हमने एनजीटी को एस्टेब्लिश करा, इसी के साथ भारत तीसरी कंट्री बन चुका था जिसने एनवायरनमेंट को लेकर ऐसा कोई स्टेप उठाया था। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यह है एनजीटी का पर्पस क्या है। एनजीटी का मेन काम यही है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन देना, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना, उसको कंजर्वेट करने का काम करता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। उसके बाद मैंने आपको बताया कि भारत तीसरी कंट्री बन चुका था जिसने एनवायरनमेंट को लेकर कोई ऐसी बॉडी को एस्टेब्लिश कराया है। तो पहली दूसरी कौन था, तो पहली दूसरी आपको ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड देखने को मिलेगी। ओके, उसके बाद यहाँ पे एनजीटी के आपको देखने को मिलेगा हेडक्वार्टर, वो न्यू दिल्ली के अंदर है। बहुत सारे इसके ऑफिसेस वगैरह भी हैं भोपाल, पुणे और कोलकाता, चेन्नई के अंदर। स्ट्रक्चर क्या है इसका, तो इस ट्रिब्यूनल के अंदर एक चेयरपर्सन होता है, जुडिशियल मेंबर्स होते हैं और एक्सपर्ट मेंबर्स होते हैं। ये ध्यान रखना, ये जो एनजीटी आपके पॉलिटी के अंदर भी एक पूरा का पूरा चैप्टर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जितने भी लोग होते हैं आप कह सकते हो ये पाँच साल का इनका टर्म होता है और वापस से इनको रीअपॉइंट नहीं किया जाता, ठीक है। उसके बाद जो चेयरपर्सन है, अब आप कहोगे जो मेन पर्सन है एनजीटी बॉडी का वो चेयरपर्सन है, उनको अपॉइंट कौन करता है, उनको अपॉइंट करती है central government in the consultation with the chief justice of India. जो हमारे सीजेआई हैं आज के टाइम पर एनवी रमना साहब, इनके द्वारा हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट डिस्कशन करेगी। कंसल्ट करने के बाद जो है यहाँ पर चेयरपर्सन को अपॉइंट किया जाता है। और जो बाकी सारे मेंबर्स हैं, जो जुडिशियल मेंबर्स और एक्सपर्ट मेंबर्स हैं चेयरपर्सन के अलावा, उनको कैसे अपॉइंट किया जाता है, तो उनको अपॉइंट करने के लिए एक सिलेक्शन कमेटी बनाई जाती है, वो मिलकर जो है इनको अपॉइंट करती है, ठीक है। आप कह सकते हो यहाँ पर 10 और मैक्सिमम 20 फुल टाइम यहाँ पे जुडिशियल और एक्सपर्ट मेंबर्स देखने को मिल जाता है इस बॉडी में। पावर्स एंड जुरिस्डिक्शन के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि ये लोग का काम यही है कि जो भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड इश्यूज वगैरह हैं उनको टैकल आउट करना। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे आता है एक और छोटा सा आर्टिकल, बात करी गई है Indira Gandhi Canal के बारे में। जो ये Indira Gandhi Canal है, इसका जो ऊपर है रिपेयरमेंट वगैरह चल रही है, इसको रिपेयर, इसके अंदर रिपेयर वर्किंग वगैरह देखने को मिल रही है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये पिक्चर है जिसमें बोला गया है रिपेयर वर्क जो है कैनाल का वो प्रोग्रेसिंग वगैरह में हम लोग को देखने को मिल रहा है। जो Indira Gandhi Canal है कंट्री का लार्जेस्ट कैनाल भी बोला जाता है। चलो मैं आपको इसके बारे में थोड़ी बहुत बातें बता देता हूँ जिसकी वजह से मैंने यहाँ पर इस आर्टिकल को हाईलाइट भी किया है। ओके, तो यहाँ पे आप देख पाओगे जीएस पेपर वन ज्योग्राफी से इसको रिलेट कर पाओगे। Indira Gandhi Canal तो खासकर अगर हम बात करें राजस्थान के लिए, यहाँ पे बोला जाता है एक लाइफलाइन है राजस्थान के लिए और इसको लॉन्गेस्ट कैनाल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। ये स्टार्ट होता है हरिका बैरेज से, जो हरिके के अंदर शुरू होता है, फिर उसके बाद ये काफ़ी लंबा चौड़ा आपको कैनाल देखने को मिलेगा। इसको याद रखना, Indira Gandhi Canal को पहले राजस्थान कैनाल बोला जाता था, इसका बाद में नाम बदलकर Indira Gandhi Canal कर दिया गया 2 नवंबर 1984 को, ठीक है, जब यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी का असैसिनेशन हुआ था उसके बाद। अभी मैं आपको कुछ और चीज़ें यहाँ पर दिखाऊंगा। इस पिक्चर में आप लोग Indira Gandhi Canal को देख पाओगे। यहाँ से हरिका ब्रिज से ये शुरू होता है, फिर उसके बाद यहाँ तक आपके देख पाओगे ये पूरा का पूरा कैनाल है, ठीक है। ये Indira Gandhi Canal आपको पूरा का पूरा स्ट्रक्चर इसका देखने को मिल जाएगा, कितना लॉन्गेस्ट कैनाल है। और पूछा जाए वनडे एग्जाम में लॉन्गेस्ट कैनाल ऑफ इंडिया, तो भाई आंख बंद करके लगा देना Indira Gandhi Canal. ओके, फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। एक और छोटा सा आर्टिकल ये है जहां पर डिस्कशन किया गया है Bt Cotton के बारे में। ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो Bt Cotton पिछले साल से लगभग चौथी पांचवी बार न्यूज़ के अंदर आ चुका है, तो Bt Cotton तो है ही हमारे लिए टॉपिक इंपॉर्टेंट। उसके साथ ही यहाँ पर एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है वो आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहली बात देखो हो क्या रहा है, यहाँ पर यह बोला गया है जो Bt Cotton का अडॉप्शन है उससे देखने को यह मिला है काफ़ी सारे फायदे हुए हैं और ये सारी चीज़ें बताती हैं काफ़ी सारी स्टडीज़। तो जो बीटी कॉटन्स की पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट्स हैं ये बताए गए एक स्टडी के द्वारा, ठीक है, और लॉन्ग टर्म इंपैक्ट बताया गया। और आप कह सकते हो कुछ एविडेंसेस हैं नॉर्थ इंडिया से जो कि ये बताते हैं पंजाब के अंदर Bt Cotton का अडॉप्ट किया गया था। Bt Cotton ये लोग उगा रहे हैं लगभग पिछले 10 साल से और इससे ये पता चला है इनकी इकॉनमी और साथ ही साथ एनवायरनमेंट बेनिफिट्स बढ़ते हुए नजर आए, यानी कि पैसा भी कमाया है, एनवायरनमेंट बेनिफिट भी यहाँ पे बढ़ते हुए नजर आए हैं। जो रिसर्च है, अब ये जो स्टडीज़ हुई हैं, ये रिसर्च स्टडीज़ हुई हैं तो अब ऐसी बात है फंड तो चाहिए होगा स्टडीज़ के लिए। फंड किसने दिया है? वो दिया है आईसीएआर ने। सबसे पहली चीज़ इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आईसीएआर वो क्या है, तो आपको जीएस पेपर थ्री से इसको रिलेट कर पाओगे। जीएस पेपर थ्री में आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, agricultural marketing, agricultural pricing, agricultural resources, तो वहां से आप लोग इसको रिलेट कर लेना। आईसीएआर की फुल फॉर्म है Indian Council of Agricultural Resources, ठीक है। इसको हमने अच्छे से रिलेट कर लिया अपने एग्जाम से। अब यहाँ पे बात करें तो एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जो कि किसके अंडर में आती है, डेयर के अंडर में आती है। डेयर मतलब department of agricultural research and education. आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि आईसीएआर कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, ठीक है, कौन से ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में आता है। देखो आईसीआर को पहले भी आईसीआर ही बोला जाता था, लेकिन यहाँ पे जो इंडियन है ना उसकी जगह इंपीरियल बोला जाता था इसको, ठीक है। इसको बॉडी को एस्टेब्लिश करा गया था 16 जून 1929 में, हेडक्वार्टर्स का न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। इसका वर्क क्या है? वर्क यही है, कोऑर्डिनेट करना, गाइड करना, मैनेज करना रिसर्च को और एजुकेशन को एग्रीकल्चर के सेक्टर में, ठीक है। अभी यहाँ पे आप देख पाओगे रिसर्च करी गई है, उसी तरीके से कोऑर्डिनेशन वगैरह करके, गाइडिंग वगैरह करके यहाँ पे ये रिसर्चेस वगैरह करते हैं, ठीक है, सिंपल। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चीज़ क्या है इंपॉर्टेंट, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है Bt Cotton. क्यों यहाँ पे बोला गया है जो ये Bt Cotton है इसको उगाया गया और पिछले 10 साल से पंजाब के अंदर इसको ग्रो किया जा रहा है और इससे इन लोगों को बेनिफिट्स देखने को मिले हैं इकोनॉमिकली और एनवायरमेंटली दोनों। तो ये बीटी है क्या, सबसे पहली बात तो ये आपको देखना है, बीटी की फुल फॉर्म है बैसिलस थुरिंजिनियसिस। तो ये कॉटन है, ये कमर्शियली ग्रो करी गई है इंडिया के अंदर, पिछले 19 साल से ग्रो करी जा रही है और पंजाब के अंदर जो Bt Cotton है उसको एक तरीके से रिलीज़ किया गया था कल्टीवेशन के लिए 2005 में और पंजाब के अंदर ये काफ़ी सारे बेनिफिट्स देखने को मिले हैं। Now question ये है, Bt Cotton नहीं आया समझ में अभी भी, कोई बात नहीं, अब आएगा समझ में। ये आर्टिकल Bt Cotton आपका जीएस पेपर थ्री से रिलेट कर पाओगे, वहाँ पे आपको हेल्थ साइंस और मेजर क्रॉप्स, क्रॉपिंग पैटर्न्स देखने को मिलेंगे और Bt Cotton का भी एक अलग ही क्रॉपिंग पैटर्न है, इस वजह से ये रिलेट हो जाएगा वहाँ से। देखो अब क्या है, यहाँ पे आपको ये देखना है, सबसे पहली बात तो Bt Cotton को लेकर, Bt Cotton जब आया उससे पहले कौन सा हमारे पास कॉटन हुआ करता था, तो सबसे पहली बात लगभग under until the twentieth century, twentieth century तक हमारे पास खुद का एक देसी वैरायटी हुआ करती थी जिसका नाम था गॉसिपियम आर्बियम, ठीक है, इसका इस्तेमाल किया जाता था। और फिर यहाँ पे ये हाइब्रिड वैरायटी हुई और भी और भी वैरायटीज़ हुआ करती थी, ठीक है। अब ये जो हाइब्रिड वैरायटीज़ थी, जो भी अभी मैंने आपको बताया, अभी जो नाम था, ठीक है, यहाँ पर भी उसके बारे में मेंशन किया गया है। अभी जो हाइब्रिड वैरायटीज़ थी ये क्या कर सकती थी, ये रेजिस्ट नहीं कर सकती लोकल पेस्ट को। मतलब क्या है कि जो कीटाणु वगैरह है, कीट वगैरह, उसको रेजिस्ट नहीं कर सकती, उसको उससे लड़ नहीं सकती थी, ठीक है। वो कीटाणु वगैरह ख़राब कर देते हैं, ऑब्वियसली बात है, ख़राब हो जाएगी फसल तो वो बिल्कुल बेकार ही हो जाएगी, ठीक है। अब जो ये कॉटन है वो सफ़र करता था इसी चीज़ों से, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे कीटाणु वगैरह लग जाते थे, खासकर यहाँ पे बाला, बोला गया है पिंक बॉलवॉर्म करके, ठीक है। पिंक बॉलवॉर्म से ये जो कॉटन है ये काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड थे, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ और पेस्ट कौन और दूसरे कीटाणु हैं जिसका नाम है हेमीपेट्रन, ठीक है। इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर ये देखने को मिलती थी, बहुत सारी बग्स हुआ करती थी। तो जो हमारी इंडिजिनस वैरायटी थी, देसी वैरायटी थी, वो काफ़ी हिट होती थी। फिर उसके बाद आया यहाँ पर Bt Cotton. इसको बाद हमने इंट्रोडक्शन कर दिया Bt Cotton का। और Bt Cotton का आप कह सकते हो एक ये जो ऐसा कॉटन है जो कि पेस्ट को रेजिस्टेंट करता है, मतलब कि पेस्ट को रेजिस्ट करने का मतलब यह है कीटाणु से लड़ जाता है। जो ये पोल आ, मैंने अभी आपको बताया बॉलवॉर्म वगैरह है, पिंक बॉलवॉर्म वगैरह है, और भी यहाँ पर जो भी हेमीपेट्रेन है इसको आराम से टैकल कर लेता है Bt Cotton. तो आप कह सकते हो ईजिली है, ठीक है। Bt Cotton जो है पेस्ट को टैकल कर लेगा तो ऑब्वियसली बात है उसको उगाएंगे ही, ठीक है। रेजिस्टेंट करता है पिंक बॉलवॉर्म को, अमेरिकन बॉलवॉर्म, माइनर पेस्ट जो छोटे मोटे पेस्ट होते हैं इन सबको जो है पूरी तरह से कॉम्बैट कर लेता है Bt Cotton. ओके, अब क्वेश्चन ये है Bt Cotton भारत के अंदर कब लाया गया था? तो ये लाया गया था 2002 के अंदर, आपको ध्यान रखना है। Bt Cotton एक ट्रांसजेनिक क्रॉप है, ठीक है, जिसको अप्रूव किया गया था Central for Commercial Cultivation in India के द्वारा। इसको हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाई करते हैं, ठीक है, इसको जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है, उसके बाद यहाँ पे प्रोडक्शन किया है, ठीक है। Bt Cotton क्या है मैंने आपको बता दिया, याद रखना बीटी की फुल फॉर्म है बैसिलस थुरिंजिएंसिस इसका नाम है। आपसे क्वेश्चन आए तो आप लोग इसको ईजिली सॉल्व कर लेना। आ, मतलब ये पेस्ट के रिगार्डिंग काफ़ी बेहतर तरीके से वर्क करता है, इस वजह से हमने इसको उगाया भी है। जेनेटिकली मॉडिफाई है। अब जेनेटिकली मॉडिफाई क्या होता है, क्योंकि ये टॉपिक आपका यूपीएससी के अंदर है या ठीक है, जो आप कह सकते हो कि इसको आराम से रिलेट कर पाओगे। तो जेनेटिकली मॉडिफाई का मतलब क्या है, देखो कुछ प्लांट्स होते हैं उसके अंदर जीन्स क्या होती हैं, जेनेटिकल मतलब जो जीन्स आपकी डीएनए आरएनए इस टाइप के जो जेनेटिक्स होते हैं उसको मॉडिफाई करने के बाद फिर उसको दूसरे प्लांट सेल के अंदर अंदर डालने के बाद, ठीक है, फिर उसके बाद वहाँ पे ग्रोथ करी जाती है, ठीक है, एक से दो वैरायटी की ग्रोथ प्लांट जो जीन्स वगैरह हैं उसके अंदर बदलाव करने के बाद, मॉडिफिकेशन करने के बाद, ठीक है, बदलाव करने के बाद क्या होता है कि वो लोग उसको और ज़्यादा ग्रो कर देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग को Bt Cotton का भी प्रोसेस वही देखने को मिलेगा, एक तरीके से जेनेटिक मॉडिफिकेशन का प्रोसेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे जेनेटिकली मॉडिफाई का आप कह सकते हो सिंपल मतलब एक क्रॉप जिसका एक जीन है, ठीक है, जिसका डीएनए है, डीएनए कुछ इस प्रकार का होता है आपको मालूम होगा, ठीक है, वो डीएनए क्या करते हैं हम लोग दूसरे स्पीशी के अंदर ट्राई करते हैं, दूसरे स्पीशीज़ के अंदर यहाँ पे उसको इंसर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके का यहाँ पर ये जीएम कह सकते हो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होती हैं, एक, एक जीन को दूसरे जीन के अंदर ट्राई करना, ठीक है, और फिर इसकी वजह से यहाँ पर उसकी पावर ही बढ़ जाती है और कुछ नई चीज़ हम लोगों को प्रोड्यूस होती हुई नजर आ जाती है। अब यहाँ पर इंडिया के अंदर पहला जीएम क्रॉप कौन सा था जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, तो वो आपको याद रखना है Bt Cotton ही था। उसके बाद ब्रिंजल भी है, बीटी ब्रिंजल करके हम लोग बोलते हैं। यहाँ पर जीएम क्रॉप्स इंडिया के अंदर अगर हम लोग बात करें, कुछ और अदर क्रॉप्स हैं जीएम जीएम क्रॉप्स इंडिया के अंदर, तो यहाँ पर ये बोलता है गवर्नमेंट ने कमर्शियली इसको एक तरीके से कल्टीवेशन के तौर पर नहीं देखा था, बट यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारी क्रॉप्स आज के टाइम पर आपको देखने को मिलेंगी जो कि जीएम क्रॉप्स के अंडर में आती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये बता देता हूँ, आपसे एग्जाम्पल पूछा जा सकता है जीएम क्रॉप्स इंडिया के अंदर Bt Cotton के अलावा और कौन सी क्रॉप्स देखने को मिल जाएंगी। तो Bt Cotton तो हमने देखा, और Bt Cotton के बाद अभी पिछले कुछ दिनों में H T Bt cotton भी न्यूज़ के अंदर था, जिसको हर्बिसाइड टॉलरेंट बोला जाता है। उसके बाद बीटी ब्रंजल भी एक इसका ही जीएम क्रॉप है। उसके बाद D M H eleven mustard है, ये भी एक आप कह सकते हो जीएम क्रॉप यानी जेनेटिक मॉडिफिकेशन के थ्रू उगा गया है, ठीक है। सिंपल सा फंडा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, याद रखना इसको। नाउ यहाँ पे आता है एक और छोटा सा आर्टिकल, बात करी गई है आर्मी है जो हमारी, वो लगभग इंडिजीनियस Light utility Helicopters को आप कह सकते हो लेने वाली है दिसंबर 2022 तक, यानी आर्मी को हमारे हमारी आर्मी के लोगों को ये हेलीकॉप्टर्स मिलने वाले हैं दिसंबर 2022 तक, यानी अगले साल।
अब यहाँ पे ऐसा क्यों है? क्योंकि काफ़ी बड़ा शॉर्टेज देखने को मिलेगा। हमारी आर्मी के पास जो है हेलीकॉप्टर्स इस समय काफ़ी कम है, खासकर चीता और चेतक हेलीकॉप्टर हमारे पास है, लेकिन उनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, एक तरीके से उनको रिटायर करना पड़ेगा, काफ़ी पुराने हो चुके हैं, अब हमें नए लाने पड़ेंगे। और जो ये नए हेलीकॉप्टर्स हैं जो हम ला रहे हैं उसका नाम क्या है? उसका नाम है K A two two six T. आपको याद रखना है K A double two sixty helicopters हैं, रशियन हेलीकॉप्टर्स हैं ये। इसको डेवलप करा जा रहा है भारत के अंदर में ही, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा यहाँ पर इसको डेवलप करा जा रहा है और दिसंबर 2022 तक ये हेलीकॉप्टर हमारे पास आएंगे। अब ये K A double two sixty helicopters कौन से हैं तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले साल से ये न्यूज़ के अंदर है, पिछले साल दिसंबर में भी न्यूज़ में था, उसके बाद ये फरवरी में न्यूज़ में आया, फिर उसके बाद ये मार्च में न्यूज़ में था, फिर उसमें बाद न्यूज़ में ये देखने को मिल रहा है। तो ये जो K A double two sixty है इसको बोला जाता है Kamov double two sixty utility helicopter. आपका प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, G S paper three defence and technology के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो ये K A double two sixty helicopters हैं क्या? तो 2015 में इंडिया और रशिया ने मिलकर एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट किया था इस हेलीकॉप्टर के लिए। आपको ध्यान रखना है US, one billion US dollars का ये डील करी गई थी। अब इसका जो हम हेलीकॉप्टर है क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमें चीता और चेतक जो हेलीकॉप्टर हमारे पास हैं उसको हमें पूरी तरह से रिप्लेस करना है, वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं। अब यहाँ पे जो डिज़ाइन है K A double two sixty का, ये एक तरीके से रशिया का फ्रेम करा हुआ डिज़ाइन है, रशिया फ्रेम्ड कामोव डिज़ाइन को बोला जाता है। यहाँ पर असेंबल कहाँ पे हो रहा है? असेंबल इसको इंडिया में किया जा रहा है। इंडियन Russian हेलीकॉप्टर्स लिमिटेड के द्वारा एक जॉइंट वेंचर कंपनी है, इसके अंदर रशिया की कंपनी है और इंडिया का कंपनी है, दोनों मिलकर जो है इसको डेवलप कर रहे हैं, असेंबल कर रहे हैं इंडिया के अंदर। इसकी अगर पेलोड कैपेसिटी की बात करें तो इसका नाम है लाइट हेलीकॉप्टर, लेकिन अगर फिर भी बात करें तो 3.5 टन्स का यह हेलीकॉप्टर है और ये कितना लोड ले सकता है, लगभग 1 टन तक का ये लोड कैरी कर सकता है। तो आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा यहाँ पे ये लोड लेकर जा सकता है। इसके फीचर्स कुछ हैं, लगभग इसके अंदर कोएक्सियल रोटर्स का इस्तेमाल किया गया है। नाउ कोएक्सियल रोटर्स क्या होता है, हेलीकॉप्टर को और ज़्यादा इंप्रूवमेंट दे देते हैं कि वो लोग और ज़्यादा कैपेसिटी उनके अंदर आ जाती है, काफ़ी अच्छी तरीके से वो लोग सामान को उठाते हैं, ठीक है, आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इश्यूज वगैरह हैं इस ओल्ड फ्लीट हेलीकॉप्टर से, वो कौन कौन से हैं। अब ये इस वाले इस वाले हेलीकॉप्टर से इशू नहीं है, जो पुराने वाले हैं उनसे इशू है। जो चेतक और चीता हेलीकॉप्टर हैं वो लगभग 30 साल पुराने हो चुके हैं और ऑब्वियस सी बात है हम लोग को आज के टाइम पर इतना ज़्यादा पुराना हेलीकॉप्टर उसको रिप्लेस करने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है और रिक्वायरमेंट है हेलीकॉप्टर्स की इंडियन आर्मी में काफ़ी ज़्यादा। लगभग ये बोला जाता है 400 हेलीकॉप्टर्स चाहिए इसी टाइप के हम लोग को अपनी आर्मी के अंदर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर संतुष्टि के लिए मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, यह है वो हेलीकॉप्टर, ठीक है, ये हेलीकॉप्टर बेसिकली, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
अब यहाँ पे बात करी गई है योगा अ रे ऑफ होप के बारे में। तो आपको मालूम होगा अभी हमने योगा डे सेलिब्रेट किया है कल ही, तो उसी की वजह से आर्टिकल न्यूज़ के अंदर आ रहा है। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर बोला ये जो योगा है ये एक काफ़ी स्ट्रेंथ का काम करेगी, कोविड से लड़ने में यहाँ पर ये मदद देगी योगा, तो करना चाहिए सभी लोगों को। नाउ चलो हम कर लेंगे, कोई बात नहीं, लेकिन हम एग्जाम की अभी तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है उसको ध्यान रखना। इंटरनेशनल योगा डे आपका वनडे एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, काफ़ी सारे एग्जाम्स के लिए यहाँ पे सभी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इंटरनेशनल योगा डे अभी सेलिब्रेट किया गया 21 जून को। तो यूनाइटेड नेशन ने डिक्लेयर किया है 21 जून को international day of yoga celebrate किया जाएगा। ये पहले भी यहाँ पर डिसाइड कर लिया गया था और 21 जून को ये डे मनाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे सजेस्ट किया गया था कि देखो जो 21 जून है वो एक लॉन्गेस्ट डे होता है, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन, जो 21 जून वाला दिन होता है वो सबसे लंबा दिन होता है, आपको मालूम होगा पूरे साल का सबसे लंबा दिन इसको बोला जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। ऐसा क्यों? इसको हम लोग समर सोलिस्टिस भी बोलते हैं। आपको ध्यान होगा कि इस समय अर्थ ऐसी स्टेट पे होता है कि दिन जो है वो बहुत लंबा होता है और रात जो है छोटी सी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बारे में ध्यान रखना ना। उसके बाद फर्स्ट इंटरनेशनल योगा डे जो सेलिब्रेशन है वो कब हुआ था? तो वो हुआ था न्यू दिल्ली के अंदर 21 जून 2015 में। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मेंशन किया है जो योगा है वो यहाँ पर हेल्थ वगैरह को इम्प्रूव करता है और 2018 से लेकर 2030 तक का यहाँ पर टारगेट वगैरह रख रखा है और यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने यहाँ पर बोला है, बेसिकली इन्होंने रिजर्व किया है एक order on WhatsApp and Facebook plea. मतलब क्या है, देखो जो सीसीआई है उन्होंने यहाँ पर जो ये इनसे है व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, इनसे बोला कि आप लोग अपने सर्टेन डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है सबमिट कर दो। अब जो ये डॉक्यूमेंट है वो किस चीज़ के रिगार्डिंग है, वही व्हाट्सएप न्यू प्राइवेसी पॉलिसी, इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग है, कैसे वर्क चल रहा है कैसा नहीं चल रहा है, इसी रिलेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट करने को बोले हैं, ठीक है। आर्टिकल हमारे लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप आर्टिकल को स्किप भी कर सकते हो, अभी के लिए कुछ भी यहाँ पर नहीं पढ़ना है। बट एक चीज़ पढ़नी है जिसकी वजह से आर्टिकल को हाईलाइट मुझे करना पड़ा, वो है सीसीआई, वो है Competition Commission of India, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाता है और काफ़ी टाइम बाद ये न्यूज़ के अंदर देखने को मिला है। जैसे मैंने आपको बताया आपके सिलेबस में ट्रिब्यूनल स्टैट्यूटरी बॉडी सिंपल से लिखा हुआ है, तो ये आर्टिकल आपका स्टैट्यूटरी बॉडीज से रिलेट कर पाओगे जीएस पेपर थ्री के अंदर। Competition Commission of India एक स्टैट्यूटरी बॉडी है भारत सरकार की, जिसका आप कह सकते हो रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है जो कॉम्पिटिशन है मार्केट के अंदर उसको बरकरार रखना, और इसको लाया गया है आप कह सकते हो कंपटीशन एक्ट 2000 के अकॉर्डिंग में इसको लाया गया, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो monopolies and restrictive trade policies act है 1969 का, जिसको हम लोग एमआरटीपी एक्ट बोलते थे, इसको रिप्लेस करके यहाँ पर ये कंपटीशन एक्ट 2002 लाया गया था। तो आपसे क्वेश्चन बने तो कंपटीशन एक्ट 2002 किसके बेसिस पर लाया गया, किसको रिप्लेस करके लाया गया है, तो एमआरटीपी एक्ट को रिप्लेस करके लाया गया है, ठीक है। इसका मेन मकसद यही है कि एक रोबस्ट कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट हो जहां पर कंपटीशन बरकरार रहे सभी के बीच में। इस तरीके से कंपटीशन को मेंटेन करने के लिए यहां पर ये एक तरीके से सीसीआई को एस्टेब्लिश करा गया है, ठीक है। ये सिंपल सा आर्टिकल है, इसको ध्यान रखना।
रोल इसका क्या है? रोल मैंने आपको वही बता दिया है कि अगर कोई भी यहाँ पे गलत काम हो रहा है जो कि कंपटीशन को अफेक्ट कर रहा है तो उस गलत काम को पहली बात तो हटाना और जो इंडियन मार्केट्स है उनके अंदर कंपटीशन को एक तरीके से बचा के चलना, उनको प्रोटेक्ट करना और जहाँ पे लोगों का जो आप कह सकते हो जो कंज्यूमर्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर ये काम करता है हमारा Competition Commission of India, ठीक है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, इसको मैंने हाईलाइट नहीं किया है, फिलहाल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। हमारी सरकार ने ये बोला, अभी आपको पहली बात तो मैं इसको थोड़ा बेसिक क्लियर करूँ तभी आपको समझ में आएगा। अभी पिछले कुछ टाइम में क्या हुआ था, एक रिवर थी गंगा रिवर, जहाँ पर डेड बॉडीज़ वगैरह देखने को मिली थी, ठीक है, आप कह सकते हो कोविड वगैरह की, कोविड नाइन्टीन से अफेक्टेड ये डेड बॉडीज़ को देखने को मिली थी इस रिवर के अंदर। तो उसी के बेसिस पर यहाँ पे सेंटर ये बोलती है कि जो डेड बॉडी है इससे कोई गंगा के अंदर पोल्यूशन वगैरह ऐड नहीं होगा, ठीक है। सिर्फ इतनी सी बात यहाँ पर बोली गई है। जो डंपिंग ऑफ बॉडीज़ है इन द गंगा, ये यहाँ पर आप कह सकते हो जो कोविड की वजह से जो भी जिनकी भी डेथ हुई है उनकी बॉडीज़ को जहाँ पर डंप किया गया है रिवर के अंदर, इसकी वजह से कोई भी पोल्यूशन वगैरह नहीं बढ़ा है रिवर के अंदर, ऐसा यहाँ पर बताया गया है जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा। तो उसी के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। अब बात करते हैं एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगी। बात करा गई है यहाँ पर जो केंद्र सरकार है उसने यहाँ पे राज्य सरकार से बोला है कि आप लोग जो है क्या करो, यूज़ करो Electronic Machines का। आप राशन लेने जाते होंगे, राशन पे अभी Electronic Machines का इस्तेमाल होता नहीं है, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, क्या बोला उन्होंने, Electronic Machines का इस्तेमाल करो ताकि आप लोग राशन वगैरह का वेट कर सको, ठीक है, वेटिंग करने के लिए उसकी। तो सेंटर यहाँ पर यही चाहता है, ऐसा यहाँ पे बोला गया कि इस्तेमाल करा जाए जो electronic point of sale device है उसका यहाँ पे पूरी तरह से इस्तेमाल किया जाए ताकि जो है ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहे, लोगों को पता चल जाए कि हाँ क्या क्या है, कैसे चल रहा है, ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहेगी। साथ ही साथ जो फूड ग्रेन लीकेज होता है वो लीकेज भी नहीं देखने को मिलेगा। मतलब कहीं ना कहीं अगर हम लोग ये Electronic Machines का इस्तेमाल करते हैं तो इससे हमारी प्रोडक्टिविटी ही काफ़ी हद तक बढ़ते हुए नजर आएगी। अब ये सारी चीज़ें किसी के अंडर हो रही होंगी, बिल्कुल according to amendment of the National Food Security Act rule, ठीक है, N F S A rule के अकॉर्डिंग में यहाँ पर ये सारी चीज़ें करी जा रही हैं। और आपने मुद्दा देख लिया, अब ये एनएफएसए क्या है इसके बारे में भी देख लो। GS paper two, GS paper three से रिलेट कर पाओगे। यहाँ पे आपको टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, public distribution system, buffer stocks and food security, government policies and interventions करके आपको ये टॉपिक देखने को मिल जाएंगे। National_Food_Securtiy_Act आपको 2013 में ये नोटिफाई किया गया था, आपको ध्यान रखना है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि लोगों को खाना प्रोवाइड करवाया जा सके, खासकर न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी दी जा सके, लोगों को एक न्यूट्रिशियस खाना मिल सके, ठीक है। आपको तभी आपने सुना होगा कि जो बहुत सारे बेनिफिशरीज हैं जिनको राशन मिलता है वो एनएफएसए के अंडर में आते हैं, इस एक्ट के अंडर में आते हैं, उन्हीं बेनिफिशरीज को यहाँ पर खाना प्रोवाइड, एक तरीके से राशन प्रोवाइड किया जाता है। एनएफएसए का जिम्मेदारी, इस एक्ट की जिम्मेदारी ये भी हो जाती है कि एक क्वालिटी और क्वांटिटी के अंदर फूड प्रोवाइड करवा सके लोगों को अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। और ये लगभग रूरल पॉपुलेशन को भी कवर करता है और अर्बन पॉपुलेशन को भी कवर करता है, ठीक है। गांव और शहर दोनों एरियाज को यहाँ पे कवर किए जाते हैं। इसके अंदर क्या क्या है, लगभग पाँच किलो फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं तीन रुपये, दो रुपये, एक रुपये किलो करके, मतलब जो चावल है, गेहूं है या फिर और कोई अनाज है, ठीक है, कोई भी सस्ते अनाज हैं, तो उन सबको तीन रुपये, दो रुपये, एक रुपये किलो करके यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। एक तरीके से आपको फ्री में मिल रहा है, ठीक है। उसी तरीके से जो अंत्योदय अन्न योजना स्कीम के अंडर में आते हैं लोग, उनको यहाँ पे थर्टी फाइव के जीज़ मिलता है उनके पूरी फैमिली के लिए। लेकिन जो बाकी सारे लोग आते हैं, जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड वाले हैं, खासकर जो गाँव वाले सेक्टर में लोग हैं, उनको हम लोग प्रायोरिटी पर रखते हुए उनको एक फैमिली के अंदर लगभग चार लोग हैं तो पाँच के जी पर पर्सन यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाता है, पर मंथ ये राशन दिया जाता है। ओके, उसके बाद इसके अंदर और भी चीज़ें जैसे कि प्रेग्नेंट वीमेन हो गई या फिर लैक्टेटिंग वीमेन हो गई, तो उन सबको भी यहाँ पे बेनिफिट्स दिया जाता है। लगभग छः हज़ार रुपये का बेनिफिट्स देने की बात करी गई है। उसके बाद जो बच्चे हैं उनको मील्स वगैरह प्रोवाइड करवाने की बात करी गई है जो कि चौदह साल के हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर उनको मील्स नहीं मिलते हैं तो फिर क्या है, उनको यहाँ पर एक बेनिफिश आपको सकते हो अलाउंस दिया जाएगा, कुछ पैसा वगैरह प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर ये एन एफ एस ए वर्क करता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। टू थाउजेंड थर्टीन का ये एक्ट है। ओके, आगे आते हैं पेज नंबर इलेवन के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल बात करता है आर्मेनिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो भी इलेक्शन था, जो भी पोल था, मेजोरिटी पोल हुआ है, वो जीत लिया है। हालांकि आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में जो एक कॉन्फ्लिक्ट है काफ़ी लंबे समय से चल रहा है। तो वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं आपको आर्मेनिया के, इनका नाम है निकोल पशिनियन पशिनियन। तो यहाँ पर इनका आप देख सकते हो ये पिक्चर है और ये जीत चुके हैं, तो उसके बारे में एक इन्फॉर्मेशन दी गई। और आपको मालूम होगा आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं काफ़ी लंबे समय से, और ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, सात से आठ मिनट का है, आप लोग जाकर यूट्यूब के ऊपर देख सकते हो। सिंपल सा जाकर वहाँ पे टाइप करना Armenia and Azerbaijan conflict explained by Deepak Yadav education, आपको वीडियो मिल जाएगा, जाकर उसको देख लेना, अच्छे से आपको कॉन्फ्लिक्ट समझ में आ जाएगा। नगोर्नो काराबख रीजन को लेकर ये दोनों आपस में लड़ते रहते हैं। ओके, बेसिक्स आपको समझ में आ जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी खतरनाक यहाँ पे आ चुका है। ईरान के नए प्रेसिडेंट आ चुके हैं, आपको मालूम होगा इब्राहिम रईसी। अब ये आर्टिकल काफ़ी लंबे समय से देखने को मिल रहा है लगातार न्यूज़ में। तो ये जो इब्राहिम रईसी है, इनका कहना क्या है, जो ईरान के जो प्रेसिडेंट है ये इब्राहिम रईसी, इनका इन्होंने मंडे में ये बोला है कि ये न्यूक्लियर नेगोशिएशंस को अलाउ नहीं करेंगे। अब देखते हैं क्या होगा न्यूक्लियर डील के ऊपर इफेक्ट। अब आने वाले टाइम पे हम लोग को पता चलेगा। बाइडन से मीटिंग भी नहीं होगी। अभी यहाँ पे क्या क्या होता है सबसे पहली बात ये देखेंगे। जो बाइडन से मीटिंग वगैरह के लिए भी यहाँ पे काफ़ी हद तक चीज़ें ख़राब सी चल रही हैं यहाँ पर इनके द्वारा। और आपको मालूम होगा ईरान की क्या हालत है इस समय, बहुत सारे सेंक्शंस लगे हुए हैं। लगभग डोनाल्ड ट्रंप ने ही काफ़ी सारे सेंक्शंस लगा दिए थे, इस इसकी वजह से इनका अंदर ट्रेड वगैरह भी बिल्कुल तरीके से बंद हो चुका है। और आज के टाइम पे अगर आप बात करोगे तो ईरान के अंदर एक दिक्कत ये भी है, बहुत ज़्यादा भुखमरी वगैरह देखने को मिल रही है। इनफैक्ट यहाँ पे इनके पास पैसा वगैरह नहीं बचा हुआ है, इन्होंने यूएन को भी पैसा नहीं दिया था। अब तो फिलहाल यहाँ पे कुछ दिन पहले यूएन को इन्होंने अपना पैसा प्रोवाइड किया है, ठीक है, जो भी इनका पेंडिंग मनी था। तो ये बहुत ज़्यादा क्राइसिस देखने को मिल रहे हैं ईरान के अंदर। अब देखते हैं इनके आने के बाद क्या क्या टेंशन देखने को मिलती हैं, क्या क्या यहाँ पर चीज़ें ये रिजॉल्व करते हुए नजर आते हैं।
उसके बाद एक आर्टिकल है, ये वाला आर्टिकल आपको आज के एडिटोरियल सेक्शन पर भी देखने को मिलेगा, तो वहाँ एडिटोरियल पर से हम लोग इसको डिस्कस कर लेंगे। यूएस को लेकर और अफगान पीपल को लेकर बातचीत हो रही है। आज आपको मैं पूरा इशू समझाऊंगा अफगानिस्तान को लेकर क्या मुद्दा है, ठीक है। काफ़ी टाइम से हमने इसके ऊपर डिस्कशन ऑलरेडी कर रखा है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यह है कि अभी आपको मालूम है गाज़ा पट्टी और इसराइल के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स हुए थे। यहीं पर अभी पिछले ग्यारह दिन तक वॉर चली थी, काफ़ी कुछ नुकसान हुआ है। गाज़ा के अंदर आपको हमास देखने को मिलेगा, इनके बीच में डिस्प्यूट्स हुए थे। अब ये डिस्प्यूट्स हो गए, काफ़ी टाइम हो चुका है, अब चीज़ें रिजॉल्व हो रही हैं और जो एक्सपोर्ट्स है वो गाज़ा पट्टी से वापस से शुरू हो चुका है। जैसे जैसे इसराइल ने जो भी चीज़ें ब्लॉक कर रखी थी वहाँ पे ब्लॉक को हटाया, ब्लॉकेट को हटाया गया है और वापस से गाज़ा पट्टी से एक्सपोर्ट शुरू हो गया है। तो आने वाले टाइम पे देखेंगे हम लोग कैसे कैसे चीज़ें चलती हैं। फिलहाल तो इन दोनों के रिलेशंस अभी सुधरने वाले हैं नहीं, क्योंकि काफ़ी हद तक रिलेशंस इनके ख़राब हैं। ओके, नाउ यहाँ पर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। इकॉनमी पे इस समय हमारे लिए कोई आर्टिकल नहीं है डिस्कस करने के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। नाउ आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर, दैट इज एडिटोरियल सेक्शन. तो एडिटोरियल पर सबसे पहले आर्टिकल बात करता है families who lost bread winners in COVID nineteen need supportive policies and safety net. नाम से समझ में आ गया होगा, ज़्यादा कुछ यहाँ पर आपको पढ़ने के लिए है नहीं कि देखो आज के टाइम पर कोविड की वजह से बहुत सारे फैमिली के जो ब्रेड विनर्स हैं, जो कमा के खिलाने वाले लोग हैं, जिसके ऊपर पूरी फैमिली डिपेंडेंट है, उन सब लोगों की भी डेथ हुई है। तो उन सब लोगों के लिए हम लोगों को आप कह सकते हो सपोर्टिव पॉलिसीज़ लेकर आनी पड़ेगी, कुछ चीज़ें लेकर आनी पड़ेंगी जो कि यहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम्स को टैकल करे। सबसे पहली चीज़ इसके अंदर कंपनसेशन बताया गया है। एक तरफ यहाँ पे सरकार आज के टाइम पर कंपनसेशन देने से मना कर रही है, ठीक है, और दूसरी तरफ यहाँ पे कंपनसेशन देने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है आज के टाइम पर, क्योंकि बहुत सारी जो फैमिलीज़ हैं वो यहाँ पर डिपेंडेंट डिपेंडेंट हैं एक पर्सन के ऊपर, और वही पर्सन चला गया है, तो आप समझ सकते हो क्या कैसे कैसे चलेगी वो फैमिली, ठीक है। यहाँ पे बात ये करी गई थी कि फोर लाख रुपीज़ यहाँ पर ये Ex Gratia Payment दिया जाएगा, कंपनसेशन दिया जाएगा, लेकिन सही भी था ये। लेकिन अब यहाँ पर देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या सिचुएशन देखने को मिलती है। उसके बाद दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई, अभी भी यहाँ पे टाइम है कि हम लोग हेल्थ सेक्टर के ऊपर यहाँ पे पैसा लगाएं। देखो अभी तो टाइम वैसे काफ़ी लेट हो चुका है, हमें तो ये काम बहुत पहले करने चाहिए था। हमारे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हम लोग काफ़ी हद तक कम पैसा खर्च करते हैं, अपने जीडीपी का वन परसेंट हम लोग खर्च कर रहे हैं, उसको हमें काफ़ी हद तक बढ़ाना पड़ेगा। और अगर हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पैसा खर्च करेंगे तो ऑब्वियसली बात है काफ़ी सारे लोगों की जान भी बचा पाएंगे। दूसरा काम ये करना पड़ेगा, बहुत सारी स्कीम्स वगैरह आई हैं, बहुत सारी स्कीम्स चल रही हैं, आत्मनिर्भर भारत पैकेज चल रहा है, ये सब है, लेकिन ऐसी स्कीम्स के ऊपर हमें और भी वर्क करना पड़ेगा और भी हम लोगों को बहुत सारी स्कीम्स भी लानी पड़ेंगी। और कंपनसेशन के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है, compensation is one of the most solution यहाँ पर रहने वाला है उन लोगों के लिए। तो यहाँ पे आज का जो कार्टून पिक्चर है वो भी इसी के ऊपर है। यहाँ पर आप देख पाओगे कार्टून पिक्चर के अंदर क्या क्या डिफाइन किया गया है। यहाँ पर यह मेडिकल बबल है, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, medical infrastructure instead of compensation for Covid death, यानी कि किसी की डेथ हो गई है तो उसके लिए मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर सही है।
ठीक है, आप मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर लो, हालांकि डेथ हो गई उस बंदे की, लेकिन कंपनसेशन नहीं दे रहे ये लोग। तो ऐसा यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिल रहा है, उसी के ऊपर यहाँ पर ये कार्टून पिक्चर भी दिया गया है। ओके, नाउ उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल परपेचुअल वॉर करके। जैसे मैंने आपको बताया आज के टाइम पर जो यूएस है, अमेरिका को आ, क्या करना चाहिए, अफगान सरकार को एक तरीके से सपोर्ट करना चाहिए, ऐसे बोला गया है। आज के टाइम पे हुआ क्या है, तालिबान को सपोर्ट कर रहा है, तालिबान को भी सपोर्ट करता हुआ नजर आ रहा है यूएस। और इससे क्या होगा, जैसे यूएस अपने फोर्स को निकालेगा अफगानिस्तान से, उसके बाद इन दोनों के रिलेशंस जो हैं वो काफ़ी हद तक ख़राब होते हुए नजर आएंगे। एक तरफ अफगानिस्तान गवर्नमेंट है, दूसरी तरफ तालिबान है, दोनों के आपस में हम लोग डिस्प्यूट्स देख सकते हैं। आपको मालूम होगा, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड कवर कर देता हूँ एक दो मिनट में, कि 2001 में यहाँ पर हुआ था एक अटैक हुआ था यूएसए के अंदर, एक बिल्डिंग पर अटैक हो गया था और वो अटैक किसने करवाया था, अलकायदा ने करवाया था, ठीक है, अलकायदा का और साथ ही साथ ओसामा बिन लादेन है उसने यहाँ पे करवाया था। और अलकायदा और ओसामा बिन लादेन उस समय 2001 में अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिलता था और अफगानिस्तान में 2001 में तालिबान जो है पूरी तरह से कंट्रोल संभालता था। तो अलकायदा या फिर जो ओसामा बिन लादेन है ये तालिबान से आप कह सकते हो इसके अंडर में ही ये लोग रहते थे। तो यहाँ पर यूएसए ने जैसे यहाँ पर अटैक हुआ तो यूएसए ने एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बैठाई और यहाँ पर यह बोला है कि देखो यूएसए ने इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बैठाई, उसके बाद पता ये चला कि हाँ ये जो अटैक है अलकायदा ने करा है, ठीक है, ओसामा बिन लादेन ने किया है। यूएसए ने मांग करी तालिबान से कि आप अलकायदा को क्या करो, वहाँ से ख़त्म कर दो, तालिबान से पूरी तरह से टेररिज्म, सॉरी अफगानिस्तान से टेररिज्म को पूरी तरह से ख़त्म कर दो, साथ साथ जो ओसामा बिन लादेन है वो यूएसए को सौंप दो। तो यहाँ पे पूरी तरह से तालिबान ने इस चीज़ को इनकार कर दिया। फिर उसके बाद जो यूएसए की फोर्सेस है वो यहाँ पर क्या हो गई, घुस गई, कहाँ पर, अफगानिस्तान के अंदर। और फिर उसके बाद से यहाँ पर एक तरीके से टेररिज्म को वहाँ पे ख़त्म भी किया और ओसामा बिन लादेन को मारा भी। लेकिन ओसामा बिन लादेन को कहाँ पे मारा, पाकिस्तान के अंदर मारा था 2011 में, ठीक है। ये सब सिचुएशन क्रिएट हुई थी। अब उसके बाद यहाँ पे जो यूएसए के ट्रूप्स वगैरह गए थे अफगानिस्तान में, तब से वो वहीं पर फंसे हुए हैं। अब तक आप कह सकते हो 2001 से 2021 चल रहा है, 20 साल पूरे हो चुके हैं, अभी तक वहाँ पे वो ट्रूप्स देखने को मिल जाएंगे। अब जो ये 2001 के अंदर ये अटैक हुआ था, इसको हम लोग 9/11 अटैक भी बोलते हैं क्योंकि ये 11 सितंबर को हुआ था। तो अभी यहाँ पर उसी को लेकर अभी फिर से सितंबर आने वाली है, तो 11 सितंबर तक यहाँ पर यूएसए के जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, इनका कहना यह है कि जो भी हमारे ट्रूप्स थे जो कि यहाँ पर कह सकते हो आज के टाइम पर स्टक हैं, उनको वापस से विड्रॉ किया जाएगा, यूएसए वापस से बुलाया जाएगा। क्योंकि जो यूएसए है वो वहाँ पर सिचुएशन संभालता रहा, लगभग 20 साल से जो है वहाँ पर जो क्राइसिस चल रहे थे उनको मेंटेन करता रहा, ठीक है, उन्होंने सरकार बनाई वहाँ पर। अब क्या है, तालिबान को यहाँ पर एक तरीके से तालिबान को कमज़ोर भी कर दिया था यूएसए ने, काफ़ी हद तक आप लोग कह सकते हो। लेकिन अब क्या होगा, जैसे यूएसए वहाँ से बाहर निकलेगा तो एक तरफ तालिबान और एक तरफ अफगानिस्तान सरकार, आधा यहाँ पर तालिबान के हाथ में सौंप दिया है यूएसए ने, आधी चीज़ यहाँ पे सौंप दी है अफगानिस्तान की सरकार के पास में। तो जैसे यूएसए निकलता है वापस से हम लोग देख पाएंगे कि अफगानिस्तान सरकार और तालिबान के बीच में बहुत सारे डिस्प्यूट्स होते हुए नजर आएंगे। तो आने वाले टाइम पे उस सिचुएशन में पता चलेगी कैसे कैसे सारी चीज़ें देखने को मिलेगी।
जैसे मैंने बताया इसको 9/11 अटैक अटैक बोला जाता है और 11 सितंबर 2021 को ये 20 साल की पूरी एनिवर्सरी हो जाएगी। यूएसए अपने ट्रूप्स को वापस से विड्रॉ करेगा पूरी तरह से, ये डेडलाइन सेट कर रखी है। उसके बाद हम लोग देखेंगे बहुत सारे आर्टिकल्स आते हुए नजर आएंगे इसी टॉपिक के ऊपर। ओके ना उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल जिसमें बात करी गई है भारत की पॉवर्टी को लेकर, खासकर पुअर पीपल को लेकर। तो गरीबी है वो काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नजर आ रही है। आपने थंबनेल भी देखा होगा, कोविड को कोविड की वजह से और ज़्यादा कमर टूट गई है, कोविड की वजह से लोग और ज़्यादा गरीब हो चुके हैं। इनफैक्ट बहुत सारी रिपोर्ट्स आई थी जिसके बारे में हमने डिस्कशन भी किया था कि जो गरीब लोग हैं वो और गरीब हो चुके हैं, जो अमीर हैं वो और अमीर हो चुके हैं इस कोविड के चपेट में। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, बहुत सारी रिपोर्ट्स ने भी बताया है। सबसे पहली बात देखो, ये बोला है वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने ये बोला है लगभग जो दो डॉलर है, अगर जो व्यक्ति दो डॉलर पर डे कमा रहा है, लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो एक सौ बयालीस तिरालीस या एक सौ पैंतालीस के आसपास रुपए रोज़ कमा रहा है, वो यहाँ पर थोड़ा सा एक कह सकते हो पॉवर्टी लाइन के ऊपर आ जाता है। लेकिन फिर भी अभी आप कह सकते हो ऐसी सिचुएशन है कि बहुत सारे लोग इतना रुपया भी नहीं कमा रहे हैं। ठीक है, वर्ल्ड बैंक ने इतनी डेडलाइन सेट कर रखी है। उसके बाद 2013 का एक सर्वे है जिसका कहना यह है कि इंडिया लगभग इसके अंदर 131 कंट्रीज़ को रखा गया था और इंडिया की पोजीशन थी 99। आप समझ सकते हो इतना बड़ी कंट्री होने के बाद, इतनी बड़ी यहाँ पर पॉपुलेशन होने के बाद यहाँ पर इंडिया के अंदर जो ये रैंक थी वो 99 थी। तो आप समझ सकते हो जो ब्रिक्स कंट्रीज़ आती हैं, ब्रिक्स के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज़ आती है आपको मालूम होगा, पांच कंट्रीज़ हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो इन सब कंट्रीज़ के अंदर हम लोग देखें तो इंडिया सबसे ज़्यादा नीचे आता है, एक लोअर स्टेट इसने मेंशन कर रखा है। देखिए अपनी लोअर स्टे लोअर पोजीशन हासिल कर रखी है और आप कह सकते हो बाकी सारी कंट्रीज़ कहीं ना कहीं इससे आगे निकलती हुई नजर आ रही हैं। लोअर मिडिल इनकम कंट्री यहाँ पे इस कैटेगरी के अंदर फॉलो हो चुका है इंडिया। और उसके बाद इंडिया के टाइम, आज के टाइम पर बात करें तो बहुत सारे गरीब हैं, उनको एक्नॉलेज करने की ज़रूरत है। बहुत सारी हम लोगों को स्कीम्स, बहुत सारी पॉलिसीज़ लाने की ज़रूरत है अगर हमें ये गरीबी ख़त्म करनी है तो। ओके, नहीं करनी है तो जैसे सिचुएशन चली रही है आपको मालूम है, वैसी सिचुएशन चलती रहेगी और ज़्यादा वो सिचुएशन होती रहेगी क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ता रहेगा, ये जो महंगाई है ऐसी चलती रहेगी, महंगाई बढ़ती रहेगी और जो है गरीबी ऐसे बढ़ती रहेगी, तो फिर कंट्री का क्या हाल होने वाला है वो आपको मालूम ही चलेगा। आज के टाइम पे बहुत सारे इंडेक्स आ रहे हैं, ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, ठीक है, और भी बहुत सारे इंडेक्स देखने को मिलेंगे जिसके अंदर इंडिया ने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नीचे अपनी रैंक हासिल कर रखी है। इनफैक्ट बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं, बांग्लादेश वगैरह, ठीक है, ये लोग काफ़ी हद तक आगे निकल चुके हैं इंडिया से अगर हम इसे कंपेयर करें तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पर कैपिटा कंजम्पशन के बारे में बात करें तो ये एक्सपेंडिचर काफ़ी हद तक कम होता हुआ नजर आया है। सबसे बड़ी बात तो हमें एक्सपेंडिचर वगैरह थोड़ा सा खर्चा बढ़ाना पड़ेगा दूसरा चीज़ों के ऊपर, ठीक है। बहुत सारी नई नई पॉलिसी स्कीम्स वगैरह लानी पड़ेंगी जिससे कि थोड़ा बहुत बेनिफिट मिले लोगों को। जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है जिसको हम लोग एन एफ एच फाइव बोलते हैं, जो हाल ही में कंडक्ट करवाया गया था, तो यहाँ पर इन्होंने भी यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई है कि मेलन्यूट्रिशन वगैरह जो कुपोषण है वो काफ़ी हद तक बढ़ता हुआ आया है। जो बच्चे हैं जो जन्म लेकर ही बच्चों की डेथ हुई है और ठीक है मैटरनल डेथ हुई है, माओ की डेथ हुई है, तो ऐसी कंडीशन इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है, बहुत ज़्यादा गरीबी की वजह से, ठीक है। और मेलन्यूट्रिशन कैसे हो रहा है? गरीबी की वजह से हो रहा है, लोगों के पास पैसा नहीं है, खाएंगे क्या, ठीक है, दो दो दिन तक खाना नहीं खा पा रहे हैं, ठीक है, दो दो दिन में एक टाइम का खाना खा रहे हैं, तो फिर इसकी वजह से जो पोषण भरपूर खाना मिलना चाहिए शरीर को, वो नहीं मिल पाता। जो न्यूट्रिशंस मिलने चाहिए थे बॉडी को, वो नहीं मिल पाते, उसकी वजह से ये हालत हो जाती है। बांग्लादेश आज के टाइम पर बेटर परफॉर्म कर रहा है। अगर हम बात करें इसी स्टैटिस्टिक्स के अंदर, इंडिया से वो काफ़ी हद तक आगे निकल चुका है। और वहीं दूसरी तरफ बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ, आपको मालूम होगा हमारे सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमने टारगेट रख रखा है, दो हज़ार तीस तक हम उन्हें अचीव करना है। लेकिन फिर भी यहाँ पर आप कह सकते हो इंडिया इसके अंदर भी काफ़ी पीछे चल रहा है, चीज़ों को अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं कर रहा है, क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भी हमारा एक गोल हेल्थ है, पॉवर्टी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, जेंडर इक्वालिटी है, तो ये सारी चीज़ों को भी हम लोग टैकल नहीं कर पा रहे हैं अच्छी तरीके से। ये चीज़ यहाँ पर मैंशन करी गई है। और यहाँ पर उसके बाद बोला गया है कि देखो बहुत सारी इंडेक्स रिपोर्टेड्स आई हैं जिसके अंदर ये बताया गया है कि कहीं पर गरीबी, आप कह सकते हो बहुत सारी रिपोर्ट्स ये बताती हैं गरीबी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, ठीक है, गरीबी यहाँ पे कम हुई है, यहाँ पे ज़्यादा है, इस सेक्टर में कम है, इस सेक्टर में ज़्यादा है। तो इस तरीके के यहाँ पे कमेटी और बहुत सारी रिपोर्ट्स वगैरह हैं जिसके बारे में इन्होंने मेंशन किया है। इसको आप लोग एक बार रीड अप ले सकते हो, नहीं भी लेना चाहो तो कोई बात नहीं है, इतना हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा है नहीं, पॉवर्टी को लेकर बातचीत करी गई है और मतलब जनरल सा आर्टिकल है, ठीक है, मतलब इसके बारे में आप लिख सकते हो अगर कुछ आता है तो। उसके बाद एक आर्टिकल यह आएगा एडिटोरियल जिसमें यहाँ पर वापस से इब्राहिम रईसी के बारे में बातचीत करी गई है। आप लोग इसको पूरी तरह से स्किप कर सकते हो, मत पढ़ना इसे, ठीक है, ना भी पढ़ोगे यहाँ पे बिल्कुल पूरी तरह से काम चलेगा, इसको छोड़ सकते हो इस आर्टिकल को। अब देखो यार यहाँ पे चालीस मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं। अब यहाँ पर हमारे लिए दो आर्टिकल और बचे हैं, एक आर्टिकल ये वाला बचा है और एक आर्टिकल हमारे लिए नीचे वाला बचा है, ठीक है। इन दोनों आर्टिकल को मैं कल डिस्कस करूंगा। छोटे छोटे आर्टिकल हैं, ज़्यादा इसके अंदर कुछ नहीं है, बट इंपॉर्टेंट है, छोटे हैं बट इंपॉर्टेंट है। तो दोनों ही आर्टिकल को मैं आपको बताऊंगा। ये पॉलिटी का कॉन्सेप्ट है, फेडरल स्ट्रक्चर क्या होता है, इंडिया क्या है, क्वासी फेडरलिज्म है क्या है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ये डीक्रिमिनलाइज सुसाइड को लेकर बातचीत करी गई है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। ये छोटे छोटे आर्टिकल हैं, इसको मैं कल डिस्कस करूंगा। आज वैसे भी काफ़ी टाइम हो भी चुका है और काफ़ी वीडियो भी लेट हो चुका है, ठीक है। आई होप आप लोग समझोगे। आपका आर्टिकल कुछ भी नहीं छूटेगा, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं काफ़ी लंबे समय से सारे आर्टिकल्स कवर करते हुए आ रहा हूँ। जो छूटते हैं उसको मैं नेक्स्ट डे या फिर नेक्स्ट डे नहीं तो उसके अगले दिन पे डिस्कस कर लेता हूँ, तो वो मेरी जिम्मेदारी है। आप लोग मेरे ऊपर रहना, जितना भी वीडियो के अंदर है उतना पढ़ लेना, नोट्स वगैरह मैंने आपको दे दिए हैं। ओके नाउ इसी के साथ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।